Hello everyone, welcome to Lil's learning. आज की ये वीडियो है क्लास वन के लिए, सब्जेक्ट हिंदी होगा और टॉपिक है छोटे उ की मात्रा, जिसमें बच्चे शीट्स के थ्रू छोटे उ की मात्रा का रिवीजन करेंगे। तो सबसे पहले तो एक क्विक रिवीजन, क्विक रीडिंग जो होगी वो व्यंजनों के साथ छोटे उ की मात्रा की होगी, जैसे कु, खु, गु, खु, इस तरह से पूरा पढ़ना है बच्चों को। ओके, तो शीट्स में देखते हैं। पहला चित्र है गुलाब का, कु ला ब मिलकर बना गुलाब। अगला चित्र है धनुष, ध नु श, धनुष। तो चित्रों के माध्यम से अब बच्चों को नए नए शब्द भी बनाने हैं। Okay, reading is must, writing भी बहुत जरूरी है। पु ल मिलकर क्या बनेगा, बच्चे एक साथ लिखेंगे पुल। अगला चित्र किसका है? कु र ता, कुर्ता। सु रा ही, सुराही। मात्राओं वाली सारे वीडियोस में मैंने एक चीज बोली है कि बच्चों को मात्रा सेपरेटली नहीं पढ़नी है, व्यंजन के साथ रीड करनी है। और इसी तरह से बच्चे बहुत सारे नए नए शब्द बनाएंगे। सही शब्द पर गोला लगाओ। तो सबसे पहला चित्र है कछुआ। यहाँ पर मैंने दो शब्द लिखे हैं, एक है कछुआ और दूसरा है हाथी। तो ऑब्वियसली बच्चे बड़े आराम से समझ पाएंगे कि ये हाथी तो है नहीं, तो सही शब्द हुआ कछुआ। दूसरा है चूहिया। तो बच्चे सही शब्द के ऊपर गोला लगाएंगे और सर्कल करेंगे चूहिया शब्द के ऊपर। ओके, अगला ये चित्र है जुराब का। तो इडली लिखा है, इडली तो ये है नहीं, तो सही शब्द होगा जुराब। मुकुट। अगली जो शीट है वो है एक जैसे शब्दों पर गोला लगाओ। तो भाई एक जैसे कुछ शब्द लिखे हुए हैं, उसमें मात्राओं की मिस्टेक्स है। दो एक जैसे शब्द हैं जो सही में सही से लिखे हुए हैं, तो बच्चों को सही शब्द को ढूंढना है और उसके ऊपर सर्कल भी करना है। ये शीट देखने में जितनी इजी लग रही है ना, उतनी है नहीं। बच्चों को बहुत ध्यान से इसमें ऑब्जर्व करना होता है और उसके बाद ही वो सर्कल करते हैं, क्योंकि बहुत सिमिलर सिमिलर से सारे वर्ड्स लगते हैं। दूसरा है सुराही। तो दूसरा शब्द भी उनको ढूंढना है और सर्कल करना है। नेक्स्ट है गुलाब, जिसमें मैंने कहीं पर बड़ा ऊ भी लगाया है और कहीं पर गुबाल भी लिखा है। So they have to observe very closely कि कौन से दो शब्द एकदम एक जैसे हैं और सही हैं। अगला है कुर्सी, कुर्सी, इन दोनों पे बच्चे सर्कल लगाएंगे। मुकुट, मुकुट, इन दोनों शब्दों के ऊपर बच्चे सर्कल करेंगे। कुर्ता और दूसरा शब्द कुर्ता, ये दोनों एक जैसे हैं और सही हैं। तो ये वाली शीट भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। नेक्स्ट है दिए गए अक्षरों से दो दो शब्द बनाइए। छोटे ऊ की मात्रा का रिवीजन कर रहे हैं। मैंने सारे व्यंजनों के साथ छोटे ऊ ही लगाया है और इन्हीं से बच्चों को दो दो शब्द बनाने हैं। जैसे दु से अगर बच्चे बनाएंगे तो दुकान वो लिख सकते हैं और दुख।
नेक्स्ट हम चलते हैं अगली शीट पर। चित्र देखकर वाक्य पूरा कीजिए। तो बच्चों को चित्र देखना है और ये खाली स्थान को भरना है। डैश उठाकर ला, चित्र किसका बना हुआ है? कुर्सी का। तो बच्चे यहाँ पर लिखेंगे कु र सी, कुर्सी उठाकर ला। अगला है चूहिया डैश कुतर गई। क्या कुतर गई? चित्र में बना हुआ है जुराब। जु रा ब, जुराब बच्चों को यहाँ पर लिखना है और खाली स्थान को फिल करना है, पूरा करना है सेंटेंस को। रिवीजन पर्पज से बहुत आसान शीट्स हैं, आप घर पर बड़े आराम से बच्चों के लिए बना सकते हैं, उनका रिवीजन करा सकते हैं। डैश का पौधा सुंदर है, चित्र बना हुआ है किसका? गुलाब, गुलाब। कछुआ देखकर कुसुम डैश हुई, चित्र बना हुआ है, एक हैप्पी इमोजी है, तो बच्चों को लिखना है खुश। कछुआ देखकर कुसुम खुश हुई। अगला है यह कुत्ते की दुम है, दु म तुम। और लास्ट वाली शीट हमेशा की तरह रीडिंग पर्पस के लिए है, पढ़ो और बताओ। धु न धुन सु म न सु। मैं इस तरह से रीडिंग करके इसलिए बता रही हूँ कि आपको भी बच्चों को इसी तरह से गाइड करना है और इसी तरह से रीडिंग करवानी है, क्योंकि व्यंजन के साथ ही मात्राओं को बच्चों को बोलना है, सेपरेटली नहीं बोलना है। जैसे गु ल आब नहीं, गु ला ब गुलाब। इसी तरह से सारे शब्दों को बच्चे पढ़ेंगे, रीड करेंगे।
तो बस भाई उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.